साथियों 23 नवंबर सन 1803 को दौलत राव सिंधिया और अंग्रेज़ों के बीच में सुलहनामा लिखा गया था। दस दिन के सुलहनामे पर महाराजा दौलत राव सिंधिया के दस्तखत होकर लौटने के लिए नियत कर दिए गए थे। उधर दो दिन के अंदर ही अंग्रेज़ स्टीवेंसन बहरानपुर की ओर से लौटकर वेलेस्ली से आ मिला था और 29 नवंबर को, यानी सुलहनामा लिखे जाने के केवल छः दिन के अंदर, वेलेस्ली ने खुला विश्वासघात करके अचानक सिंधिया के अरगांव के किले पर हमला कर दिया था। सिंधिया के उन वकीलों ने जो सुलह के लिए वेलेस्ली के पास आए हुए थे और अभी तक वेलेस्ली के पास मौजूद थे, खबर पाकर बहुत कुछ कहा सुना और वेलेस्ली को सुलहनामे की याद दिलाई, किंतु सब व्यर्थ रहा। जनरल वेलेस्ली ने अपने सरकारी पत्रों में इस विश्वासघात के लिए दो कारण बताए हैं। एक यह कि अभी तक सिंधिया ने सुलहनामे पर हस्ताक्षर करके नहीं भेजे थे, किंतु सिंधिया के वकीलों के हस्ताक्षर सुलहनामे पर हो चुके थे और सुलहनामे के जाने और सिंधिया के हस्ताक्षर होकर लौटने के लिए सुलहनामे ही के अंदर साफ़ दस दिन नियत कर दिए गए थे। दूसरा कारण वेलेस्ली ने यह बताया है कि सुलहनामे की शर्तों में से एक यह भी थी कि दोनों सेनाओं में कम से कम बीस कोस का फासला रहे, जिसे सिंधिया की ओर से पूरा नहीं किया गया। साथियों, तमाशा तो यह था कि एक तो स्वयं दौलत राव को इसके प्रबंध के लिए अभी समय नहीं मिल पाया था और दूसरा वेलेस्ली के पत्रों से साबित है कि इन छह दिनों के अंदर सिंधिया की सेना जितना पीछे हटती गई, उतना ही अंग्रेज़ी सेना जानबूझकर आगे बढ़ती चली गई थी। सारांश यह है कि वेलेस्ली के दोनों बहाने झूठे थे। साथियों, वेलेस्ली का अपने इस छल से जो मतलब था, वह पूरा हो गया था। सिंधिया की सेना समय पर पहुँच भी नहीं पाई थी और अरगांव का किला अंग्रेज़ों के हाथों में आ गया था। अरगांव की विजय की खबर पाते ही गवर्नर जनरल ने प्रसन्न होकर जनरल वेलेस्ली को लिखा था कि यद्यपि सुलह करने के मामले में मैं आपसे बिल्कुल सहमत था, मैं उसे बड़ी होशियारी की बात समझता था, किंतु मैं स्वीकार करता हूँ कि आपकी सुलह की अपेक्षा आपकी विजय को मैं अधिक पसंद करता हूँ। इसके बाद गवर्नर जनरल ने लिखा था कि मुझे अभी तक पता नहीं चला है कि लड़ाई का कारण क्या हुआ। क्या सिंधिया ने अपनी ओर से सुलह तोड़ दी या सुलह के शुरू होने से पहले ही अकस्मात कहीं पर दोनों फौजें भिड़ गई थी या सिंधिया और बरार के राजा फिर दगा करके एक दूसरे से मिल गए, किंतु कहीं पर भी और किसी तरह से भी क्यों न हुआ हो, इन देसी राजाओं से लड़ने में फ़ायदा ही है। साथियों, अरगांव के बाद उसी तरह के छल से वेलेस्ली ने बरार के राज में गाविलगढ़ के किले पर हमला किया था और तीन दिन की लड़ाई के बाद 14 दिसंबर सन 1803 को गाविलगढ़ का किला भी अंग्रेज़ों के हाथों में आ गया था। गाविलगढ़ के वीर किलेदार ने अपने स्वामी के साथ विश्वासघात न कर लड़ते हुए अपने प्राण दिए थे। दक्षिण में अब वेलेस्ली के लिए अधिक काम करने को नहीं रहा था।
इसके बाद अंग्रेज़ों की निगाह सिंधिया के गुजरात के इलाके पर थी। गुजरात का उपजाऊ प्रांत अकबर के समय से लेकर दो शताब्दी तक मुगल साम्राज्य का एक अंग रहा था। उसके बाद निजामुल मुल्क ने मराठों को भड़काकर और मदद देकर उनसे गुजरात पर हमला करवाया और प्रांत के एक भाग पर गायकवाड़ कुल का राज कायम हुआ था। अंग्रेज़ों ने गायकवाड़ को मराठा मंडल से फोड़कर अपनी ओर किया और सिंधिया को मराठा मंडल के साथ विश्वासघात करने के इनाम में भड़ोच का किला और उसके आसपास 11 लाख रुपए सालाना का इलाका गायकवाड़ से लिखवा दिया था। अब फिर गवर्नर जनरल ने माधोजी सिंधिया के उत्तराधिकारी दौलतराव सिंधिया से यह इलाका छीनकर उसे ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लेने का इरादा किया था। जुलाई सन 1803 में, यानी सिंधिया के साथ युद्ध का ऐलान होने से 28 दिन पहले, गवर्नर जनरल ने बंबई के गवर्नर को लिख दिया था कि भड़ोच के किले पर हमला करने की तैयारी शुरू कर दीजिए। सिंधिया के गुजराती इलाकों में अधिकांश आबादी भीलों की थी। ये सब राजा सिंधिया को खिराज देते थे। कंपनी की सेना को भड़ोच के किले पर हमला करने के लिए इन राजाओं के पहाड़ी इलाकों में से निकलना पड़ता। 2 अगस्त सन 1803 को जनरल वेलेस्ली ने बंबई के गवर्नर को लिखा था कि यदि ये भील राजा हमारे विरुद्ध खड़े हो गए तो जितनी सेना कंपनी की ओर से भेजी जा सकती है, वह इनमें से एक राजा को वश में करने के लिए भी काफ़ी नहीं हो सकती। इसलिए इन समस्त भील राजाओं को अपनी ओर मिलाया जाए। उन्हें इस बात का लोभ दिया जाए कि तुम्हारा खिराज सदा के लिए माफ़ कर दिया जाएगा। सूरत के कुछ अंग्रेज़ों की मार्फत इन भील राजाओं को अपनी ओर किया गया था। इसके बाद 6 अगस्त सन 1803 को जनरल वेलेस्ली ने गायकवाड़ की सब्सिडियरी सेना को आज्ञा दी थी कि वह फौरन भड़ौच के किले पर हमला कर दे। राजा आनंद राव बड़ौदा की गद्दी पर था। उसमें और महाराजा दौलतराव सिंधिया में गहरी मित्रता थी। सब्सिडियरी सेना का सारा खर्च गायकवाड़ देता था और संधि के अनुसार यह सेना गायकवाड़ की ही सेवा और सहायता के लिए नियुक्त थी। इसलिए महाराजा आनंद राव गायकवाड़ ने इस बात पर सख्त ऐतराज़ किया कि यह सेना दौलतराव सिंधिया के राज पर हमला करने के लिए भेजी जाए और गायकवाड़ की राजधानी बड़ौदा से सिंधिया के राज पर हमला किया जाए। किंतु सेना कंपनी की आज्ञा के अधीन थी। जनरल वेलेस्ली ने अपने 22 अगस्त के एक पत्र में साफ लिख दिया था कि कंपनी के साथ सब्सिडियरी संधि का मतलब यही है कि कंपनी जहां चाहे अपने शत्रुओं के विरुद्ध इस सेना का उपयोग कर सकती है। संधि की शर्तों में यह बात कहीं नहीं थी, पर महाराजा आनंद राव गायकवाड़ की बात नहीं सुनी गई थी। साथियों, जिस भी राजा ने अंग्रेज़ों के साथ सब्सिडियरी संधि की, उसका हाल यही हुआ। कर्नल वुडिंगटन के अधीन गायकवाड़ की इस सेना ने, जिसमें एक कंपनी तोपखाने की और दो पलटनें हिंदुस्तानी पैदलों की थी, 21 अगस्त सन 1803 को बड़ौदा से कूच किया। 23 अगस्त को यह सेना भड़ोच के किले से दो कोस के अंदर पहुँच गई थी। दौलतराव सिंधिया अभी तक उस किले की रक्षा का कोई खास प्रबंध नहीं कर पाया था। 25 अगस्त से मुहासरा शुरू हुआ और 29 अगस्त को किला अंग्रेज़ों के हाथों में आ गया था। उसी दिन कर्नल वुडिंगटन ने जनरल वेलेस्ली को सूचना दी थी कि किले के अंदर की अरब सेना ने बहुत जोरों के साथ मुकाबला किया। अरब सैनिक उन दिनों पर्याय सब भारतीय नरेशों के यहाँ रहते थे और सदा पूरी वफादारी और जान निसारी के साथ अपने स्वामी की सेवा करते थे। अगले दिन वुडिंगटन ने फिर लिखा कि इंजीनियर ने 11 बजे सुबह मुझसे आकर कहा कि किले में जाने के लिए काफ़ी रास्ता बन गया है। मैंने प्रवेश करने का इरादा कर लिया, किंतु मैं तीन बजे शाम तक रुका रहा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि उस समय शत्रु अचेत और असावधान होंगे। आसपास के सिंधिया के सारे इलाके पर अंग्रेज़ों का कब्जा हो गया। यह समस्त विजय गायकवाड़ के खर्च पर और उसी की सेना द्वारा की गई थी, किंतु जो इलाका इस सेना ने जीता उसका गायकवाड़ से कोई संबंध नहीं रखा गया था। भड़ोच के बाद गुजरात में सिंधिया का एक और किला पवनगढ़ था। चंपानेर का सारा जिला इस किले के अधीन था। भड़ोच के बाद ही कर्नल वुडिंगटन ने पवनगढ़ की राह ली। 17 सितंबर सन 1803 की शाम तक यह किला भी अंग्रेज़ों के हाथों में आ गया था। इस किले के संबंध में वुडिंगटन ने अपने एक पत्र में लिखा है कि यदि इस किले के अंदर की सेना बाला किले यानी पहाड़ी की चोटी पर के किले पर कब्जा कर लेती तो मैं समझता हूँ कि हम उस किले को कभी नहीं तोड़ सकते थे। वुडिंगटन ने इसी पत्र में यह भी लिखा है कि इस किले की सेना से सिंधिया की वफादारी साबित नहीं हुई और किले के दरवाजे खोलने में सोने की चाबी ने अंग्रेज़ों को खासी मदद की, यानी रिश्वतें देकर अंग्रेज़ों ने इस किले को जीता था। गुजरात में दौलत राव सिंधिया का कोई इलाका नहीं रहा, या यूँ कहिए कि जितना इलाका अंग्रेज़ों ने माधो जी को उसकी देशघातकता के इनाम में दिया था, वह सब अब दौलत राव सिंधिया से सदा के लिए छीन लिया गया था। साथियों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से अंग्रेज़ों ने उड़ीसा प्रांत को हथिया लिया था। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।